बंदी देवी जैसे किसी प्रकार का कोई बंधन हो, जैसे कोई कर्ज में गिर जाता है या कोई जेल में चला जाता है, कोई किसी घर परिवार को बंधवा देता है, कोई रोजगार को बंधवा देता है, तो मैया भगवती बंदी देवी के सामने आते हैं और अपना एक नारियल लेके आते हैं, एक नारियल और अपना एक चुंदरी माता रानी की लेकर के और मैया के सामने आकर के और अर्जी लगा के जाते हैं कि हे मैया भगवती हमको इस बंधन से बिल्कुल मुक्त करना। तो मैया 21 दिन के अंदर अंदर किसी भी प्रकार का बंधन हो, माता श्री उसको बंधन से मुक्त कर देती है, क्योंकि ये बंदी देवी भगवान श्री कृष्ण जी की कुल माता है, शक्तिशाली माता है कि आप यहाँ पे ही मत आओ। हम इस इस बात को भी कहते हैं, अपने घर से ही बोल दो, जब तुम्हारा कार्य हो जाए जब उसके बाद आ जाओ मैया के पास।
अगर आपका कार्य हो उसके बाद आ जाना भले ही।
जो कि मैया रानी के चरणों से जो जल निकलता है, आज की डेट में भी जल निकलता है माता रानी के चरणों से। लो आपको दिखाऊं,
अच्छा,
ये मैया का चरणों का जल है, जो कि आज भी इस जल में इतनी शक्ति होती है, चाहे कोई कितना ही बिगड़ा हुआ है, चाहे कोई रोका न खा रहा हो, जैसे कहते
कि अगर कोई गूंगा है या कोई बहरा है, कोई सुन नहीं पाता, देख नहीं पाता, उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दें, उसके परिवार सदस्य वालों को शेयर ज़रूर कर देना ये वीडियो। निवेदन कर रहा हूँ, मेरे को कुछ नहीं चाहिए आपसे। नमस्कार दोस्तों, Janta Ki Aawaz में आप सभी का स्वागत है। मैं कन्हैया शर्मा। जैसे कि ब्रज की यात्रा में बहुत सारे संतों के दर्शन करवाता हूं आपको, और कहीं कहीं ऐसे दर्शनीय स्थल होते हैं जो आपके जीवन की समस्याओं को हल कर सकते हैं। ऐसे ही दर्शन करवाने के लिए मैं आज आया हूँ। परिक्रमा मार्ग पर बंदी गाँव है और बंदी गाँव में एक मंदिर है जो बंदी आनंदी देवी जी, हाँ, यहाँ का बड़ा महत्व है। और मैं ये बात कहूँगा, यहाँ के दर्शन करने के बाद आपको ऐसा लगेगा आपने बहुत कुछ पा लिया। और मैं आप सभी का कहूँगा, अगर कोई लगता है कि गूंगा है, बेरा है, आपके ध्यान में या आपके नज़र में ऐसा बंदा है जो बोल नहीं सकता या सुन नहीं सकता, देख नहीं सकता, उनके लिए ये, ये का ये कह सकता हूँ, आज से 21 दिन बाद वो देखना बोलना शुरू हो जाएंगे। अगर वो यहाँ पर जो दर्शन कर ले, यहाँ पंडित जी के बताए अनुसार मार्ग पे चल ले, तो उनका एक बार जो हर जगह से निराश हो चुका है, एक बार यहाँ ज़रूर आके उनके दर्शन करना। और सोचते हो आपके काम का नहीं है तो आगे भी शेयर कर देना, उनके काम आ जाएगा जिनकी आवश्यकता है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, ये जानकारी सबके साथ शेयर करना। अब हम दर्शन करने चलते हैं और यहाँ का महत्व आपको मैं बारीकी से बताऊँगा। साथियों, अब हम गर्भ मंदिर के आपकी तरफ बढ़ रहे हैं और आपको यहाँ के सबसे पहले, हालांकि हम बंदी देवी का दर्शन करते हैं, उसके बाद हम आपको आनंद देवी मनवांछा फल माता जी के दर्शन करवाएंगे, लेकिन सबसे पहले बंदी माता जी के यहाँ दर्शन होते हैं और वहाँ का दर्शन करवाता हूँ। आप सभी से कहूँगा, वीडियो अगर लंबा हो जाए ना तो माफ़ कर देना, लेकिन अगर आप पूरा देखोगे आपको बहुत कुछ प्राप्त होगा। अगर सोचते हो कि मेरे में कोई कमी नहीं है, मुझे कोई आवश्यकता नहीं है, जिनको आवश्यकता है या जिनमें परिवार में ऐसा कोई है, उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर कर देना। मैं निवेदन कर रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, आपका कुछ नहीं चाहिए, बस उसको ये जानकारी शेयर कर देना कि अगर कोई गूंगा है या कोई बहरा है, कोई सुन नहीं पाता, देख नहीं पाता, उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर कर देना, उसके परिवार सदस्य वालों को शेयर ज़रूर कर देना ये वीडियो। निवेदन कर रहा हूँ, मेरे को कुछ नहीं चाहिए आपसे।
साथियों, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर आ, अगर आते हो तो सबसे पहले बंदी माँ का दर्शन जरूर करना। सबसे पहले, हालांकि देवी हैं लेकिन सबसे पहले बंदी माँ के दर्शन किए जाएंगे। और साइन वाले साथियों, जैसे कि मैं आपको माता जी के दर्शन करवा रहा हूँ, यहाँ का इतिहास बताने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन जो यहाँ पर पुजारी जी हैं योगेश जी, उनसे पहले निवेदन करें कि हमारे सभी दर्शकों को यहाँ का पूरा महत्व बताएं, क्योंकि हम मैं जो बता सकता हूँ, जो मैंने सुना हुआ है, किताबों में पढ़ा है, वही बता पाऊँगा। जो यहाँ पर है वो बारीकी से हमें वो भी बता सकता है किन बातों की सावधानी बरतनी है। हर जगह मैं ये बात पहले कहता हूँ, मुझे याद है, जहाँ पर जाओ पहले वो जहाँ पर नियम और कानून जो सावधानी बरतनी चाहिए, ये क्या प्रसाद लगता है, ये क्या भोग लगता है, ये क्या, वो पहले से अगर आपको पता होता है तो घर से तैयारी करके आओगे तो बड़ा फल मिलता है। पहले तो आपको शर्मा जी, मैं मेरी तरफ से और देखने वाले सभी दर्शकों की तरफ से दंडवत प्रणाम करता हूँ।
जय हो।
यहाँ का इस स्थान का क्या महत्व है और इन माता जी का क्या महत्व है और क्या फल है, सॉरी जानकारी।
बोली बंदी मैया की जय। सभी भक्तों को राधे राधे। ये बंदी देवी वो है जिस समय देवकी और वसुदेव भगवान श्री कृष्ण जी के जो माता पिता थे, जो जेल में पड़े थे, जो उनके हाथ में बेड़ियाँ पड़ी थी, वो माता भगवती बंदी देवी ने उनको बंधन से मुक्त किया था। और जो कंस के हाथ में कन्या थी योग माया, कहा था कंस तू मुझे क्या मारेगा, तेरे मारने वाला तो पैदा हो चुका है। वो योग माया है जसोदा मैया की बेटी भगवती बंदी देवी। तो जिस समय कंस को पता चल गई कि मेरे मारने वाला पैदा हो चुका है, तो कंस ने अपने राक्षस को ऑर्डर दे दिया कि जाओ आज के जितनी भी गोकुल के अंदर बच्चों ने जन्म लिया है सभी को मार डालो, जितने भी ये गोपी ग्वाले हैं उन सभी को अंग भंग कर देना। तो राक्षस ने तो वही काम किया। तो ये बंदी देवी जैसे किसी प्रकार का कोई बंधन हो, जैसे कोई कर्ज में गिर जाता है या कोई जेल में चला जाता है, कोई किसी घर परिवार को बंधवा देता है, कोई रोजगार को बंधवा देता है, तो मैया भगवती बंदी देवी के सामने आते हैं और अपना एक नारियल लेके आते हैं, एक नारियल और अपना एक चुंदरी माता रानी की लेकर के और मैया के सामने आकर के और अर्जी लगा के जाते हैं कि हे मैया भगवती हमको इस बंधन से बिल्कुल मुक्त करना। तो मैया 21 दिन के अंदर अंदर किसी भी प्रकार का बंधन हो, माता श्री उसको बंधन से मुक्त कर देती है, क्योंकि ये बंदी देवी भगवान श्री कृष्ण जी की कुल माता हैं।
जैसे कि पंडित जी हमें बता रहे हैं, जैसे कि बहुत सारे कोई होता है किसी एक सामाजिक तत्व की वजह से या गलत फहमी की वजह से किसी कारागृह में बंद हो जाता है उसका परिवार का सदस्य, तो वो घर बैठे भी अगर यहाँ से अगर उनको याद करे या वहीं पर कहते थे हाँ माता जी मैं वहाँ आऊँगा उसको साथ में लेके, तो उनकी मनोकामना पूर्ण होगी।
बिल्कुल हो जाती है, बिल्कुल। मैया से वहीं से अपना नाम लेके माता रानी का, बंदी देवी का, कि हे मैया भगवती बंदी देवी मेरा ये बंधन बिल्कुल मुक्त हो जाऊंगा, मैं आपके पास आऊँगा और जो मेरी श्रद्धा भाव बनेगी मैं आपको चरणों में आकर अपने आप अर्पित करूँगा। तो मैया उसको यहाँ से भी मनोकामना पूर्ण कर देती है।
और घर पर भी वो नारियल एक बार चुनरी कहीं साइड में आड़ में रख सकते।
हाँ, उठा के अपने मंदिर में रख दें, जो घर में मंदिर होता है उसमें एक नारियल और एक चुंदरी उठा के मैया के नाम की रख दें, और जब आपकी मनोकामना पूरी हो जाए उसके बाद मैया रानी के चरणों में आकर के उसको चढ़ा दें।
साथियों, अब हम आए आनंदी माँ के पास। जी हाँ, मेरी आनंदी माँ के पास आया हूँ और यहाँ का भी आपको मैं दर्शन करवाता हूँ। साथियों, अब हम महाराज जी से इन देवी जी के बारे में जानेंगे, आनंदी देवी जी के बारे में जानेंगे। लेकिन आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर समस्त भारतवासी तो आते ही हैं, लेकिन जो भारतवासी अब जो हमारे धर्म को मानते हैं, सनातन धर्म को, वो विदेशों से भी बहुत आते हैं। बहुत सारे अंग्रेज़ यहाँ पर आते हैं, जैसे आपको पता है हमारी संस्कृति को अपनाते हैं, धारण भी करते हैं। और मैं आप सभी से कहूँगा, अगर ब्रज की यात्रा करते हैं तो बंदी गांव जब आए तो गलती से चूक नहीं जाना, यहाँ के दर्शन करना। मैं सभी से कहूँ यहाँ के दर्शन करना, चूक नहीं जाना, सभी से निवेदन करूँ। महाराज जी, बंदी दे, सॉरी आनंदी देवी के बारे में, माता जी के बारे में थोड़ा बताइए।
बोलिए आनंदी मैया की जय।
की
ये माता आनंदी देवी वो है भाई साहब, जिस समय बंदी देवी ने कहा था कंस तू मुझे क्या मारेगा, तेरे मारने वाला तो पैदा हो चुका है। तो जब कंस को इतना मालूम हो गया था कि मेरे मारने वाला तो पैदा हो चुका है, तो कंस ने अपने राक्षस को ऑर्डर दे दिया कि जाओ आज के जितने भी गोकुल के अंदर बच्चों ने जन्म लिया है सभी को मार डालो, जितने भी ये गोपी ग्वाले हैं सभी को अंग भंग कर देना। जैसे किसी के नेत्र रहना, किसी की जिह्वा, किसी के कान, किसी के हाथ, किसी के पैर। तो राक्षस ने तो वही काम किया। इधर बंदी देवी ने मैया आनंदी देवी से कह दिया कि बहन देख, मैंने तो देवकी और वसुदेव को बंधन से मुक्त कर दिया और तू जा गोकुल में जा करके और बधाई दे दे। क्योंकि जब घर पे लल्ला हो जाता है सबके, तो सब कोई बुआ बधाई दे रही है, कोई किसी के चाचा दे रहे हैं, किसी के कोई दे रहे हैं। तो उसी प्रकार मैया आनंदी देवी को बंदी देवी का ऑर्डर मिला हुआ था। तो आनंदी देवी ने बहुत सारी बधाई दी नंद बाबा को प्रसन्न करने के लिए, परंतु जब नंद बाबा प्रसन्न नहीं हुए तो आनंदी देवी ने कहा कि अभी नंद बाबा तो प्रसन्न नहीं हुए तो ये गोपी ग्वाल कहाँ से प्रसन्न हो जाएंगे। तब आनंदी देवी ने कहा कि अब कितनी मधुर बधाई दूंगी कि नंद बाबा की तो चलाई किया, जितने भी गोकुल के अंदर नंद बाबा हैं वो सब प्रसन्न हो जाएंगे, पूरा braj mandal हर्षित हो जाएगा। तो आनंदी देवी ने ढोलक ले ली और सीधा बधाई देने लग गई। और बधाई आपको बताऊंगा तो आप भी ये कहोगे कम से कम पचास सौ बार तो पंडित जी मैंने गा ली।
ये थोड़ा सुनाइए।
ये आनंदी देवी ने बधाई गाई थी कि नंद के आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की और जय कन्हैया लाल की।
लाल की लाल।
ये मैया आनंदी देवी ने बधाई दी थी, इसलिए इसका नाम आनंदी देवी रखा गया। फिर मैया ने महिषासुर का वध किया, चंडमुंड का विनाश किया और शुंभ निशुंभ मारी मैया आनंदी देवी ने।
अच्छा,
आज भी जैसे कोई नौकरी से नहीं लगता है बच्चा, जैसे कोई रोजगार नहीं है कोई खुला, जैसे कोई दुकान नहीं चलती है, और कोई कई कार्य होते हैं घर में, जैसे व्यवसाय नहीं चलता है तो माता भगवती आनंदी देवी के चरणों में आते हैं और आनंदी मैया से प्रार्थना करते हैं कि हे मैया भगवती आनंदी देवी, हमारे घर परिवार में आनंद बरसाओ, क्योंकि आपने जिस प्रकार नंद बाबा के घर में आनंद बरसाया था, गोपी ग्वालों के घरों में जाकर के आनंद बरसाया था, तो मैया हम भी आपके गोपी ही ग्वाल हैं, क्योंकि braj mandal के अंदर सभी गोपी ग्वाल माने जाते हैं। तो उसी प्रकार मैया आनंदी देवी उनके घर परिवार में आनंद बरसाती है। तो ये आनंद प्रदान करने वाली माता है आशक्ति योग माया।
जैसे पंडित जी ने हमें बताया, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, अगर कोई जैसे रोजगार संबंधित हुआ, व्यापार संबंधित हुआ, आर्थिक कोई संबंधित हुआ जिसमें कोई धन की है, इस प्रकार की समस्या, उनके लिए आनंदी देवी है। जिसके घर में आनंद का नहीं मिल रहा है या सुकून से नहीं जी रहा है, तो मैं वो एक बार कहूँगा वो इनके दर्शन जरूर करें। साथियों, अब आए हैं मनोवांछा माँ के पास। जी हाँ, यहाँ पर आपके नाम से अनुसार ही आप समझ गए होंगे मनीचा फल के लिए। साथियों, अब हम मनोवांछा माता जी के दर्शन करवा रहा हूँ और महाराज जी से थोड़ी यहाँ का भी महत्व जानता हूँ, इन माता जी का क्या परिचय है, क्या महत्व है। महाराज जी, हमें यहाँ के बारे में बताइए।
बोलिए मनोमंछा मैया की जय।
की जय।
ये भगवती मनोमंछा मैया वो है जिस समय कंस का जो राक्षस गोकुल के अंदर आया था तो किसी के नेत्र लिए थे, किसी की जिह्वा, किसी के कान, किसी के हाथ, किसी के पैर। तो इधर कन्हैया जी ने मनोमंछा मैया से कह दिया कि मैया जब मैं गोकुल के अंदर आ गया और तब भी ये मेरे गोपी ग्वाल दुखी रहे गोकुलवासी, तो मेरा आना बेकार, क्योंकि मामा राक्षस मेरे लिए भेज रहे हैं, ग्वाल वालों के लिए नहीं। तो मैया कहती है कन्हैया वैसे तू छलिया है, पता नहीं क्या करेगा, परंतु तू मेरे को आज्ञा दे और परंतु मेरे को जैसी आज्ञा देगा मैं वैसा ही कार्य करूंगी। तो कन्हैया जी कहते हैं मैया आप गोकुल के अंदर जाओ, सर्वप्रथम पहले राक्षस का वध करो और जो मेरे गोपी ग्वाल जैसा मन मानसित फल मांगे उनको तुरंत प्रदान करो। तो मैया गोकुल के अंदर जाती है तो पहले सर्वप्रथम राक्षस का वध करती है। और जैसे गोपी ग्वाल कहते हैं ना, मैया हमारे नेत्र चले गए, मैया हमारी जिह्वा चली गई, मैया हमारे कान चले गए, तो मैया उनको उसी जगह पर हर चीज़ प्रदान करती रही, जब से इसका नाम मनमंछा देवी रखा गया। आज भी जो बच्चा जन्म से बोल नहीं पाता है, सुन नहीं पाता है और देख नहीं पाता है, जो कुछ चल नहीं पाता है, डॉक्टर मना कर देते हैं कि यह बच्चा आपका ठीक नहीं हो पाएगा, तो उसके साथ गारंटी के साथ में मैया के सामने गारंटी के साथ में मैया की कृपा से 21 दिन के अंदर अंदर बिल्कुल बच्चा ठीक हो जाता है। क्योंकि ये भगवान श्री कृष्ण जी की कुल माता है, ये दाऊ जी महाराज की कुल देवी हैं। आज भी तभी का इनको वरदान लगा हुआ है मनोमंछा देवी को कि जो कोई भी तेरे द्वारे पे आए मैया और आकर के सिर्फ मस्तक टेक दे, मस्तक टेकते ही उसकी मनोकामना पूर्ण कर देना। तो ये मा, माता रानी मनोकामना पूर्ण करने वाली हैं भगवती मनोमंछा देवी।
जैसे कि महाराज जी बता रहे हैं, मैं आप सभी से बता देता हूँ, अगर किसी के समझ लो बोल नहीं पा रहा, अनबोल है, ब्लाइंड है, देख नहीं पा रहा या सुन नहीं पा रहा, मैं कहता हूँ जैसे महाराज जी ने कहा मुझे विश्वास है, माता पे विश्वास है, गाँव वासियों से जब मैं सुना, मैं कहता हूँ अगर आप अगर जिसके आप देख नहीं पाता, अगर चांदी की छोटी सी आंख अगर आप यहाँ चढ़ाते हो और 21 दिन तक अपने हृदय से, इच्छा से कह रहा हूँ, श्रद्धा के भाव के साथ समर्पण होते हो, और 21 दिन में आपके बच्चे को या आपको दिखना शुरू हो जाएगा। अगर जो बोल नहीं पाता, ध्यान रखना, ये एक मान्यता मैंने सुना है महाराज जी कि जिब भी वो चाहिए, आंख को चढ़ानी चाहिए थोड़ी।
हाँ चढ़ा जैसे कि आप जैसे पहले बोल दो, इतनी ये तो शक्तिशाली माता है कि आप यहाँ पे ही मत आओ। हम इस इस बात को भी कहते हैं, अपने घर से ही बोल दो, जब तुम्हारा कार्य हो जाए, जब उसके बाद आ जाओ मैया के पास।
अगर आपका कार्य हो उसके बाद आ जाना भले ही, और उसके आपके कार्य हो जाए, आप बोल दिया भाई मैं आंख आंख चढ़ा दूंगा, जीभ, जिस दिन आपकी आंख सही हो जाए या बोलना शुरू कर दे उस दिन चढ़ा देना। माता जी इतने दुनिया, क्यों माँ है ना, माँ तो करुणा है, माँ तो दया का भाव है, माँ तो सब पे कृपा करती है, ये वो माँ है। जैसे आप सभी को कह रहा हूँ, और सभी एक बार सभी को कहूँगा यहाँ पे दर्शन करें और घर से सभी ये जिन्होंने पहले भी बताया था, मैं अभी भी बता रहा हूँ, प्रसाद हो सके जितना शुद्धिकरण के साथ रखें, क्योंकि जितना हो सके अपने हृदय से रखें। और जैसे पुजारी जी जो मार्ग करते हैं तो एक ध्यान रखा, दीनता भाव से आना, जैसे कोई ईगो हो तो मैं एम एल हूँ, मैं एम पी हूँ, ये भाव कभी मत रखना। संतों के पास जाओ चाहे देवताओं के पास जाओ, दीन भाव होके जाना। अपना ये मत समझना मुझे वेट करवा दिया, मुझे इंतजार करवा दिया, वो भगवान की माता जी परीक्षा ले रही है आपकी। महाराज जी आपको आज
और ये माता रानी जो कि मैया रानी के चरणों से जो जल निकलता है, आज की डेट में भी जल निकलता है माता रानी के चरणों से। लो आपको दिखाऊं,
अच्छा,
ये मैया का चरणों का जल है, जो कि आज भी इस जल में इतनी शक्ति होती है, चाहे कोई कितना ही बिगड़ा हुआ है, चाहे कोई रोका न खा रहा हो, जैसे कहते हैं ना, जैसे रुक रुकते नहीं है, माइंड का बुखार चढ़ जाता है और वो चढ़ जाता है, तो माता रानी का मात्र एक जल का छिड़काव लगने से ही उसको वहीं की वहीं शांत होना पड़ता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ये वो आ सकती है, कोई वैसी नहीं है माता रानी। गर्ग संहिता के बीसवें अध्याय में इसका पूरा वर्णन लिखा हुआ है।
साथियों, जैसे कि महाराज जी ने कहा, हमें पूरी जानकारी दी। पहले तो इन महाराज जी का धन्यवाद कहना, सभी से कहूँगा इनका धन्यवाद कहना, इन्होंने हमें दर्शन करवाने में बहुत ही आपको मैं पूरा कहूँगा और यहाँ के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। अब महाराज जी, कुछ अगर आपसे कोई संपर्क करना चाहिए मोबाइल के माध्यम से, आज के टेक्निकल मोबाइल के माध्यम से, तो क्या आप सार्वजनिक कर सकते हैं?
मेरा नाम तो योगेश शर्मा है और मैं यहाँ का मेन पुजारी हूँ।
हाँ।
कैन तो मेरा मोबाइल नंबर है seven nine double zero five zero one three five nine, ये मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है।
जैसे महाराज, जैसे आप संपर्क कर सकते हो, और ये संपर्क करने का समय भी बता दीजिए।
ये सुबह में तीन बजे से आठ बजे तक फ़ोन मेरा स्विच ऑफ रहता है और शाम को सात बजे से आठ बजे तक एक घंटे के लिए।
हाँ।
फिर उसके बाद आप नौ बजे कॉल कर सकते हैं मेरे पास।
जैसे महाराज जी ने बताया उस समय आप कर सकते हो। आपकी कोई ऐसा हो कि आपको यहाँ पूरी कोई जानकारी लेनी हुई या कब आना हो, कैसा आना हो, तो महाराज जी आपकी। और महाराज जी मैंने ये सुना यहाँ पर थोड़ी रुकने की भी व्यवस्था है।
पूरी व्यवस्था है माता रानी की, क्योंकि मैया की आंचल तो बहुत बड़ा होता है।
कोई भी कहीं पे भी आ जाओ वो सबको अपने पास बिठा लेती है। तो मैया
माँ तो एक एक माँ चार बच्चों को पाल सकती है।
ये भाई चार बच्चे हो गया, आठ बच्चे हो वहाँ पे, तो मैया तो सबको पालने पालन आ रही है, क्योंकि ये सब विकास हुआ है मैया का, ये सब विकास यहाँ पे हॉल वगैरह सब चीज़ बने हुए हैं, सब भक्तों के सहयोग से ही बने हुए हैं।
जैसे महाराज जी कह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है महाराज जी, आपका धन्यवाद करता हूँ और मेरा प्रणाम स्वीकार करना।
कृपा करिए भगवती।
साथियों, जो माता जी के मैं आपको दर्शन करवा रहा हूँ, जो दर्शन किए हमने, तो वो इसी कुंड से प्रकट हुए थे, ना कि कोई बनाए गए हैं। ऐसा नहीं कि मूर्तिकार ने बनाया है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। यहाँ प्रकट है। यहाँ पर जो पंडित जी है, पुजारी जी है, उनके मार्गदर्शन से मैं बताना चाहता हूँ। महाराज जी, क्या ये सत्य है कि यहाँ से प्रकट हुए थे?
ये पहले आज भी जो कि पुराने भव्य हैं, जो कि आज भी बंदी देवी का जो स्थान था, सबसे पहला स्थान मावन में था, जो कि आज भी जो रमर रेती के लिए अंदर जाते हैं, जो मेन दरवाज़ा बना हुआ है वो मैया के नाम से ही बना हुआ है आज भी, बंदी माता के नाम से।
एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था और महाराज जी को भी अभी मुझे याद दिलाया, एक सेकंड बेटा। जैसे कि माता जी के जैसे उस समय जब गोकुल पे कष्ट आया था, जो गोकुल गोकुल को अपने सर पे धारण किया था, जैसे आप देख पा रहे हो, और एक साथ पूरे गोकुल का दर्शन हमें हो रहा है। और ये महाराज जी हमें इसके बारे में थोड़ा बताएंगे।
ये जिस समय मैया ने कहा था, बंदी देवी ने, कि जाकर के गोकुल मंडल के अंदर कन्हैया की रक्षा करना और गोपी ग्वालों की रक्षा करना, तो मैया ने कहा मैं एक एक करके किसकी रक्षा करूंगी, तो मैया ने पूरा गोकुल मंडल अपनी मुष्टिका में रख लिया, जिससे किसी कोई आएगा तो मेरे हाथों पे आएगा पहले, और जब मेरे को पता चल जाएगी तुरंत कि गोकुल के अंदर कोई आ रहा है, तो मैया ने उसी समय कह दिया था कि जो कोई भी इस गोकुल मंडल के इसके दर्शन करेगा तो उसके पूरे गोकुल मंडल के दर्शन हो जाएंगे। इसी के दर्शन करने से पूरा गोकुल मंडल आपको दर्शन प्रदान कर देगा,
वही फल मिलेगा, पूरे गोकुल मंडल का दर्शन का फल मिलेगा।
गोकुल
और अष्टभुजाधारी है माता,
आठ भुजाएं इसकी माता रानी की, अष्टभुजी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये आठ भुजाएं इसकी, क्योंकि हम इस समय वस्त्र नहीं बढ़ा सकते मैया के, जो कि हम आपको दिखा देते, नहीं तो आपको प्राइवेट में अगर देखने हो तो हम आपको मंगला में, और कोई भी आए अगर किसी को शक हो गया मैया के ये नहीं है तो सुबह चार बजे आ जाए हमारे पास, क्योंकि मैया के चार बजे आकर के मंगला दर्शन होते हैं माता रानी के, और आकर के और स्पष्ट दर्शन करें मैया के।
जैसे महाराज जी ने बताया, और बहुत ही अद्भुत दर्शन।
जो कि शेर पे सवार है मैया, ये शेर लगा हुआ है और महिषासुर हाथ में लगा हुआ है, जो जिस समय महिषासुर का वध किया था मैया ने, ये सारे दर्शन उसी समय होते हैं मंगला में, क्योंकि अब श्रृंगार के दर्शन है ये। बोली सच्चे दरबार।
दरबार की जय। साथियों, यहाँ के मैंने आपको दर्शन करवाए, किस प्रकार के लगे मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि संतों के दर्शन के साथ साथ हम देवी देवताओं को जो बड़ा महत्व मिलता है, ये लीला स्थल है, वो भी मैं आपको दर्शन करवा रहा हूँ। तो कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं नए स्थल के साथ, नए संत महात्मा के साथ। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। जय गुरुदेव, जय बंदी माता की जय, मनोकामना जय आनंदी देवी की।